गाइस, क्या आपका भी twitter account Twitter की तरफ से सस्पेंड कर दिया गया है या फिर लॉक कर दिया गया है? तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने लॉक्ड twitter account या फिर सस्पेंड twitter account को कैसे आप अनलॉक कर सकते हो। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, पास में बेल आइकन ऑन कीजिए, ऑल नोटिफिकेशन कीजिए, क्योंकि आप सबके लिए इसी तरीके की वीडियो लेके आते रहता हूँ। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस, Twitter की तरफ से जब आपके twitter account को सस्पेंड किया जाता है या फिर लॉक किया जाता है तो आप अपने twitter account को एक्सेस नहीं कर पाते हो, साथ ही में आपको फॉलोइंग भी नहीं दिखते हैं, ना ही फॉलोअर दिखते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि आखिर में किस वजह से आपके twitter account को सस्पेंड किया जाता है या फिर लॉक किया जाता है? तो अगर हम बात करें सस्पेंड की और लॉक की तो दोनों अलग अलग मैटर है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि किस वजह से आपके twitter account को लॉक किया जाता है। तो आपके twitter account को लॉक करने का दो ही कारण हो सकता है। सबसे पहला अनयूजुअल एक्टिविटी, यानी कि आप अपने twitter account को किसी भी थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर की मदद से लॉगिन करने की कोशिश कर रहे हो, या फिर आप किसी भी ऐसे वेबसाइट पर गए हो जिस वेबसाइट पर मालवेयर है, मिलिशियस कोड है, तो ऐसे सिचुएशन में आपके twitter account को लॉक कर दिया जाता है अनयूजुअल एक्टिविटी के कारण। अब यहाँ पे दूसरा कारण है कि आप सोशल मीडिया के एज रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं कर पा रहे हो। जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि अगर आप सोशल मीडिया पर एक अकाउंट क्रिएट करते हो तो कम से कम एज आपका थर्टीन ईयर या फिर उससे एबव होना चाहिए। अगर आपका एज थर्टीन से नीचे है तो इस सिचुएशन में आपके अकाउंट को लॉक कर दिया जाता है। अब हम बात करते हैं कि किस वजह से आपके अकाउंट को सस्पेंड किया जाता है। तो आपके twitter account को सस्पेंड करने का एक ही कारण है कि आप किसी भी तरीके के वायलेशन करते हो, यानी कि Twitter की तरफ से जितने भी पॉलिसी बनाए हैं रूल को लेकर के, उस रूल के खिलाफ जाते हो, तो इस सिचुएशन में Twitter आपके अकाउंट को सस्पेंड कर देता है। अब रूल की बात करें तो आपको रूल पता होगा कि आप किसी भी तरीके के हेटफुल स्पीच वाले ट्वीट करते हो या फिर आप एब्यूज हार्मफुल वाले ट्वीट कर रहे हो या फिर टेररिज्म वाले आप ट्वीट कर रहे हो, तो इस सिचुएशन में Twitter आपके अकाउंट को सस्पेंड कर देता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने सस्पेंड twitter account या फिर लॉक्ड twitter account को कैसे आप रिकवर कर सकते हो। तो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हो कि हमारे पास एक twitter account है जिसे सस्पेंड किया गया है एब्यूज एंड हैरेसमेंट पॉलिसी को लेकर के। तो अगर आपके पास भी कोई अकाउंट है जिसे सस्पेंड कर दिया गया है Twitter की तरफ से किसी भी पॉलिसी को लेकर के और आप उसे अनलॉक करना चाहते हो, तो जैसे आप अपने twitter account को लॉगिन करोगे Twitter ऐप में तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। तो अब आपको क्या करना है, गो टू Twitter डॉट कॉम पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे गो टू Twitter डॉट कॉम पर, तो यहाँ पे अपने क्रोम ब्राउजर से आपको ओपन करना है। जैसे आप क्रोम ब्राउजर से ओपन करेंगे तो यहाँ पे हेल्प सेंटर ओपन हो जाएगा Twitter का। अब आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपके सामने एक ऑप्शन दिखेगा फाइल एंड अपील, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे फाइल एंड अपील पर तो आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन दिख जाएगा। तो अब आपको यहाँ पे अपने twitter account को लॉगिन कर लेना है। तो सिंपली आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद जो भी आपका यूज़र नेम है वो यूज़र नेम आपको यहाँ पे टाइप करना है। यूज़र नेम टाइप करने के बाद आपका जो भी पासवर्ड है वो आपको यहाँ पे टाइप करना है और आपको लॉगिन पे क्लिक करना है।
तो जैसे ही आप अपने अकाउंट को लॉगिन करेंगे तो आपके सामने एक फॉर्म ओपन हो जाएगा अपील एंड अकाउंट सस्पेंशन और लॉक्ड अकाउंट का। अब आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है तो आपके सामने एक ऑप्शन दिखेगा where are you experiencing this issue, आपको इस पर क्लिक करना है और आप जहां भी इस चीज़ को आप एक्सपीरियंस कर रहे हैं, जैसे कि अगर आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में TWITTER यूज़ करते हो तो आपको चूज करना है TWITTER फॉर एंड्रॉयड। अगर आप आईफोन में TWITTER यूज़ करते हो तो आपको क्लिक करना है TWITTER फॉर आईफोन। तो यहाँ पे मैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन में TWITTER यूज़ करता हूँ तो मैं क्लिक करता हूँ TWITTER फॉर एंड्रॉयड पर। उसके बाद आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है तो नीचे में आपको एक ऑप्शन दिखेगा डिस्क्रिप्शन ऑफ प्रॉब्लम, यानी कि आपके साथ क्या प्रॉब्लम हुआ है आपको इसमें पूरी डिटेल्स में लिखना है। तो जो मेरा twitter account suspend किया गया वो एब्यूज एंड हैरेसमेंट पॉलिसी को लेकर के सस्पेंड किया गया। तो यहाँ पे मैंने टाइप किया है dear Twitter team, my account has been suspend due to abuse and harassment violating, so I am very apologise for this, I will not do any violating for Twitter rules next time, so please remove my suspension for future use. उसके बाद आपको नीचे में थैंक यू लिखना है, तो इस तरीके से आपको फिल करना है। उसके बाद आपको योर इन्फॉर्मेशन के अंदर आना है और जो भी आपका नाम होगा twitter account का वो आपको डालना है और यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट आपका TWITTER का यूज़र नेम ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद जो भी आपका ईमेल आईडी होगा वो आपको यहाँ पे डालना है और यहाँ पे जो भी आपका मोबाइल नंबर है यानी कि फ़ोन नंबर ऑप्शनल है, तो यहाँ पे आप डालना चाहो तो डाल सकते हो, अगर आप इसको ब्लैंक छोड़ना चाहो तो ब्लैंक छोड़ सकते हो। उसके बाद आपको नीचे आना है तो आपके सामने एक ऑप्शन दिखेगा कंटिन्यू का, आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक कैप्चा ओपन हो जाएगा, I am not a robot पर आपको क्लिक करना है और आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपका इन्फॉर्मेशन है वो सबमिट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा रिक्वेस्ट सबमिट हो चुका है और यहाँ पे बताया गया कि आपको कुछ दिन तक वेट करना है, हमारी तरफ से आपको रिस्पॉन्स भेजा जाएगा आपके मेल बॉक्स में, तो आप अपने मेल बॉक्स को बराबर चेक करते रहिए तो आपके अकाउंट को अनलॉक कर दिया जाएगा। लेकिन कुछ ऐसे भी अकाउंट होते हैं जिन्हें आप रिकवर नहीं कर पाओगे क्योंकि TWITTER की तरफ से उसे परमानेंटली सस्पेंड किया जाता है, क्योंकि अभी फिलहाल कुछ दिन पहले एक twitter account को सस्पेंड किया गया है, तो उस सिचुएशन में आप अपने अकाउंट को रिकवर नहीं कर पाओगे। लेकिन कुछ ऐसे भी अकाउंट्स होते हैं जिनको टेम्प्रेरी सस्पेंड किया जाता है, तो आप अपील करके आप अपने अकाउंट को रिकवर कर पाओगे। लेकिन अगर आपका twitter account परमानेंटली सस्पेंड कर दिया गया तो इस सिचुएशन में आप कितना भी जुगाड़ लगा लो आप अपने twitter account को रिकवर नहीं कर पाओगे। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके पास से बेल आइकन को ऑन कीजिएगा, ऑल नोटिफिकेशन कीजिए, क्योंकि आप सबके लिए इसी तरीके की वीडियो लेके आता रहता हूँ। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, कमेंट में अपना राय तो बताइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।